नमस्कार दोस्तों मैं प्राइमरी सोलूसन में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि आप अपने अंड्रोइड मोबाइल से हिलने वाला फोटो कैसे बना सकते हैं जी हाँ दोस्तों आपका फोटो कुछ इस तरीके से होगा जो की आपको बहुत ही मज़ा देगा और आप इसको जब अपने अंड्रोइड मोबाइल से बनाएंगे तो कुछ अलग ही इफेक्ट देखेगा और आप जहां से अपने फोटो को हिलाना चाहते हैं हिला करके देख सकते हैं बहुत ही मज़दार फोटो है तो दोस्तों आप आपको अपने android मोबाईल में प्ले स्टोर ओपिन करना और प्ले स्टोर के सर्च बॉक्स में आपको यहां पर टाइप करना है जेलीफाई जे डबल ल आई एफ वाई और सर्च कर देना है दोस्तो इस application को आपको अपने android मोबाईल में इस्टॉल कर लेना है जो कि मैंने पहले से ही अपने Android मोबाइल में इस्टॉल कर लिया है अब दोस्तो इस application की rating देख लिजिए 4.6 है और 100,000 लोग इसे पहले से इस्टॉल कर चुके हैं तो चलिए दोस्तो इस application को open कर लेते हैं open करने के बाद दोस्तो इस application का interface कुछ इस तरीके से दिखाई देगा यहाँ पर आपको दिखाई देगा एक new का option तो आपको इस new के option पर click कर देना अब आपको यहाँ पर मिलेगा 3.0 तो यहाँ पर भी आपको click कर देना है अब आपको यहाँ gallery select करना या अगर आप photo click करना चाहते हैं तो आप photo भी click कर सकते हैं तो दोस्तो हम यहाँ select कर लेते हैं gallery और दोस्तो gallery select करने के बाद यहाँ पर आपकी gallery open हो जाएगी तो यहाँ से अपने gallery में से आप कोई भी एक photo select कर सकते हैं तो दोस्तो हमने ए फोटो को select कर लिया है दोस्तो इस फोटो को आप crop कर सकते हैं जितना रखना चाते हैं उतना रख सकते हैं तो मैंने इस फोटो के size इतनी रख लिया है अब आपको ऊपर एक arrow का option दिखाए देगा इस पर आपको click कर देना है click करने के बाद दोस्तो आपकी फोटो कुछ इस तरीके से यहां दिखाई देगी अब दोस्तो आप touch करके जहां से हिलाना चाते हैं वहां से आप फोटो को हिला सकते हैं देखिए जैसे कि मैंने nose को अपने हिला रहा हूँ देखिए मैं अपनी eyes को हिला रहा हूँ ऐसे ऐसे और यहां से मैं अपने बाल को हिला रहा हूँ देखिए कुछ इस तरीके से जो की बहुत ही मैदा दिखाई दे रहा है और मैं अपने nose को ही हिलाऊंगा बहुत ज़्यादा मज़ा देगा अब दोस्तो इसको save कैसे करते ही यह भी आप देख लिजे क्योंकि यह most important है कि इसको save कैसे करते है तो यहां पर दोस्तो आपको मिलेगा share का option तो यहां share का option पर click करने के बाद यहां पर आपको right side में उपर मिल जाएगा tick करने का option तो आप यहां पर tick कर दिजे और यहां पर अपनी quality select कर दिजे और next कर दिजे दोस्तो जब आप next करेंगे तो थोड़ा सा time लगेगा और आपका यह photo आपके android mobile के gallery में save हो जाएगा और वहां से आप अपने photo को देख सकते हैं तो दोस्तो अगर आपको यह video पसंद आई हो तो please इस video को like कर दिजे दोस्तो अगर अभी तक आपने हमारे channel को subscribe नहीं किया तो please दोस्तो इस video के नीचे आपको rate color में लिखा होगा subscribe उस button पर click करके आप हमारे channel को subscribe कर लिजे और दोस्तो notification bell को on कर दिजेगा क्योंकि आपके लिए हम रोजाना इससे भी मैदार मैदार वीडियो लेकर आते रहते हैं